फ्रेंड्स, आज का हमारा टॉपिक है DISTANCE AND DISPLACEMENT, दूरी तथा विस्थापन। तो दोनों को अलग-अलग देखते हैं, चलिए स्टार्ट करते हैं। किसी खास समय में चले गए पथ की कुल लंबाई को दूरी कहते हैं। कोई भी रास्ता है, कोई भी पाथ है, जैसे कि यहाँ पे एक ए पॉइंट है, एक बी पॉइंट है, ठीक है। ए से बी तक हमें जाना है और ए से बी तक जाने के लिए ऐसे रास्ता बना हुआ है कि आप ऐसे जा रहे हैं ए से बी तक। ये रास्ता पहले से बना हुआ है, ठीक है। बीच में कहीं पे रोड नहीं है, कहीं पे भी रास्ता नहीं है। बीच में समझ लीजिए जंगल है, पहाड़ है, कुछ भी है, रास्ता ऐसे ही है ए से बी तक जाने का। तो ये हुआ DISTANCE. किसी खास समय में चले गए पथ की कुल लंबाई, ये कितना लंबा है, इंग्लिश में बोले तो DISTANCE is the total movement of an object without any any regard to direction. इसमें डायरेक्शन नहीं है। ए से बी तक जाने के लिए अगर हम किसी से पूछते हैं कि आपको हमें जाना है ए से बी, तो हम किस साइड जाएं, नॉर्थ, साउथ, ईस्ट, वेस्ट, ऐसे हम पूछेंगे किसी को हमें किस साइड जाना है, तो वो कहेंगे कि ए से बी तो ईस्ट की ओर है। लेकिन ऐसा कह नहीं सकते ना कि आपको ईस्ट में जाना है, पहले तो आपको ऊपर जाना है, फिर इधर जाना है, फिर इधर जाना है, फिर नीचे जाना है, फिर इधर जाना है, फिर थोड़ा ऊपर। कोई इसका डायरेक्शन नहीं है, विदाउट रिगार्ड टू डायरेक्शन, कोई डायरेक्शन नहीं है, कोई दिशा नहीं है। आपको एक रास्ता दिया गया है, वो रास्ता किधर से किया है, कैसे भी जा सकता है, कोई डायरेक्शन नहीं है उसका। ये होता है DISTANCE. अब देखते हैं DISPLACEMENT. DISPLACEMENT का डेफिनेशन देखिए, न्यूनतम दूरी, क्या बोला है, न्यूनतम, सबसे छोटा दूरी को विस्थापन बोलते हैं, DISPLACEMENT बोलते हैं। शॉर्टेस्ट पाथ, सबसे छोटा path between initial and final position, मतलब जहाँ से शुरू कर रहे हैं और जहाँ तक जाना है। इनिशियल मतलब जहाँ से हमने स्टार्ट किया और फाइनल पोजीशन मतलब जहाँ तक हमें जाना है, इज़ नोन एज DISPLACEMENT, सबसे छोटा पाथ। तो आप बताइए ए से बी तक जाना है तो सबसे छोटा पाथ ये तो नहीं है, सबसे छोटा पाथ कौन सा होगा? भले बीच में पहाड़ आता है, जंगल आता है, कुछ भी आता है, पर आपको, आप बोलेंगे भले बीच में नदी आ रहा है, पहाड़ आ रहा है, कुछ भी आ रहा है, मैं तो बीच में से ही जाऊंगा, मुझे सबसे छोटा वाला रास्ता चाहिए। तो आप कैसे जाएंगे? तो आप ये पिंक वाला लाइन फॉलो करेंगे, आप ये पिंक वाले लाइन से जाएंगे, आप ऐसे जाएंगे ना, आप अपना रास्ता खुद बनाएंगे, ठीक है। यहाँ पे मान लीजिए ये बीच में बहुत सारा, यहाँ पे बीच में पहाड़ आ जा रहा है, पहाड़ पहाड़ है, ठीक है। थोड़ी दूर के बाद यहाँ पे एक बड़ी सी नदी आती है, नदी है ये, ठीक है। यहाँ पे बहुत सारे, अ, पेड़ पौधे जंगल टाइप आ जाते हैं, लेकिन फिर भी आप बोलते हैं कि हम तो छोटे रास्ते से ही जाएंगे। ये आपके पास रोड बना हुआ है पहले से, लेकिन फिर भी आप बोलते हैं कि हम सबसे छोटे वाले रास्ते से जाएंगे, चाहे कुछ भी आता हो हम उसे पार करके जाएंगे, पर सबसे छोटे वाले रास्ते से जाएंगे। तो सबसे छोटा वाला रास्ता कौन सा है? ये जो हमने खुद बनाया। सबसे छोटा रास्ता शॉर्टेस्ट पाथ, जहाँ से शुरू किया हमने और जहाँ तक जाना है उसके बीच का सबसे छोटा रास्ता को हम बोलते हैं DISPLACEMENT. ओके, चलिए अब हम देखते हैं कि DISTANCE और DISPLACEMENT में डिफरेंस क्या है, इसके डिफरेंस को दे-, देखते हैं। तो फर्स्ट ये है total movement of object without any direction, without any direction, बिना किसी डायरेक्शन के टोटल जितना भी वो घूमता है वो उसको बोलते हैं DISTANCE. और DISPLACEMENT में होता है शॉर्टेस्ट DISTANCE, सबसे छोटा DISTANCE, शॉर्टेस्ट DISTANCE. सेकंड, इसका SI यूनिट होता है मीटर और इसका, इसका भी SI यूनिट होता है metre. Third point, distance scalar quantity है क्योंकि इसके पास कोई डायरेक्शन नहीं है, और DISPLACEMENT vector quantity है क्योंकि इसका एक निश्चित दिशा होता है। जैसे देखिए यहाँ इस फिगर में देखिए, DISPLACEMENT के पास तो डायरेक्शन है कि हम इस डायरेक्शन में जाएंगे, बी सबसे छोटा रास्ता ईस्ट की ओर, ईस्ट की ओर, पूर्व की ओर, ये DISPLACEMENT हुआ। DISTANCE का कोई डायरेक्शन नहीं था, कभी ऊपर कभी नीचे कभी कहीं। नेक्स्ट है डायमेंशन। इसका डायमेंशन होता है मीटर। मीटर क्या है? लेंथ है, लेंथ मीटर के पावर एक है ना, तो लेंथ का पावर एक एल, और इसका भी डायमेंशन होगा सेम एल। ओके, तो यहाँ पे हमारा कंप्लीट होता है DISTANCE और DISPLACEMENT का टॉपिक। एक क्वेश्चन हम कंप्लीट कर लेते हैं तो हमारा ये टॉपिक कंप्लीट हो जाता है। चलिए एक क्वेश्चन देखते हैं। इस क्वेश्चन को देखिए, दिए गए चित्र में, ये चित्र दिया गया है, अगर कोई चींटी ए से बी तक चढ़ती है, ए से चढ़ना शुरू करेगी, ए से चढ़ते चढ़ते बी तक चढ़ती है, तो उसके द्वारा तय की गई दूरी और विस्थापन का मान क्या होगा। दूरी मतलब DISTANCE, विस्थापन मतलब DISPLACEMENT। DISTANCE और DISPLACEMENT हमें निकालना है, यहाँ से चढ़ के वो यहाँ तक जाएगा, तो कैसे निकालेंगे? तो देखिए DISTANCE होगा, यहाँ से जा रही है तीन मीटर, फिर ऊपर चार मीटर गई प्लस चार मीटर, वापस इधर तीन मीटर जाएगी तो प्लस थ्री मीटर, प्लस ऊपर चार मीटर, फोर मीटर, कितना हुआ? चार तीन सात, और ये चार तीन सात सात चौदह मीटर। ये हमारा हो गया DISTANCE, दूरी।
दूरी हुआ चौदह मीटर। अब हमें निकालना है DISPLACEMENT, विस्थापन। तो विस्थापन कैसे निकालेंगे? सबसे छोटी दूरी ए से बी तक जाने का, सबसे छोटा रास्ता ए से बी तक जाने का तो ये है ना, ये है सबसे छोटा रास्ता ए से बी तक जाने का, तो ये हमें निकालना है। तो ये कैसे निकालेंगे? तो देखिए सबसे पहले ऊपर वाला ट्रायंगल लीजिए, ये ये ऊपर वाला इतना लीजिए, ठीक है। तो इसमें देखिए ये हमें निकालना है, इसको हम हाइपोटेनियस बोलते हैं, हाइपोटेनस, ये बेस और ये परपेंडिकुलर। तो ये कैसे निकालते हैं? ये 90 डिग्री का कोण बन रहा है ना, तो पाइथागोरस थ्योरम लगाते हैं, इसका स्क्वायर प्लस इसका स्क्वायर इक्वल टू ये हाइपोटेनियस का स्क्वायर। तो चार का स्क्वायर प्लस तीन का स्क्वायर, जब भी 90 डिग्री पे होता है तो हम पाइथागोरस थ्योरम लगाते हैं, इक्वल टू हाइपोटेनियस का स्क्वायर। तो चार चौके सोलह, तीन तिहाई नौ इक्वल टू एच का स्क्वायर। तो एच का स्क्वायर हटेगा तो यहाँ अंडर रूट हो जाएगा, अंडर रूट सोलह प्लस नौ, तो सोलह प्लस नौ अंडर रूट ट्वेंटी फाइव आएगा। तो h is equal to five metre, metre में है ना ये, ये भी चार और तीन है तो ये भी पाँच आएगा, इसका पाँच आया, यहाँ पे पाँच, ये भी वही है ना, चार और तीन, यहाँ भी चार और तीन पाँच, तो ये पाँच, ये पिंक वाला यहाँ तक पाँच और ये दूसरा पिंक वाला यहाँ तक पाँच, कितना हुआ DISPLACEMENT? DISPLACEMENT हुआ पाँच प्लस पाँच इक्वल टू दस मीटर, ठीक है। और DISTANCE कितना हुआ था? फोर्टीन मीटर। तो यहाँ पे आपको क्लियर हो गया होगा कि DISTANCE और DISPLACEMENT कैसे फाइंड करते हैं। एक मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन और बता रही हूँ, इस क्वेश्चन को देखिए। नीचे की दिए गए चित्र में अगर कोई व्यक्ति ढाई चक्कर लगाता है, यहाँ पे ढाई चक्कर लगाना है, तो उस व्यक्ति द्वारा तय की गई कुल दूरी और विस्थापन कितनी होगी? तो DISTANCE कितना होगा और DISPLACEMENT कितना होगा, ये निकालना है हमें। दूरी और विस्थापन कितना होगा, ढाई चक्कर लगाना है, ठीक है। तो चलिए ढाई चक्कर लगाना शुरू करते हैं। यहाँ से अगर वो शुरू करता है, ये पॉइंट ए मान लेते हैं और ये पॉइंट बी मान लेते हैं, ठीक है। यहाँ पे कहीं पे भी पॉइंट, ठीक है। ढाई चक्कर हमने यहाँ पे क्यों पॉइंट बनाया पता है? क्योंकि ये पूरा एक चक्कर होगा, ये दो चक्कर होगा, ढाई चक्कर जब आएगा ना तो वो यहाँ आधा तक पहुँचेगा, है ना। देखिए ए से शुरू होगा, एक चक्कर लगाया, फिर ये दूसरा चक्कर लगाया और आधा चक्कर और 2.5 है, आधा चक्कर और, मतलब यहाँ से यहाँ तक आएगा, इसलिए ये पॉइंट बी हमने मान लिया। ये है इनिशियल पॉइंट जहाँ से वो शुरू करता है, इनिशियल पॉइंट, और ये है फाइनल पॉइंट, यहाँ पे आके वो रुक जाएगा, ठीक है। तो चलिए यहाँ से ऐसे पूरा चक्कर लगाया, ढाई चक्कर, तो कितनी दूरी हुई? तो देखिए ये सात मीटर रेडियस है, तो ये क्या है, सरकमफ्रेंस है। तो DISTANCE कैसे निकलेगा? DISTANCE निकलेगा सरकमफ्रेंस ऑफ सर्कल, सर्कल का सरकमफ्रेंस Circumference of circle, circumference मतलब होता है परिधि, ठीक है। ये परिधि जितना है ना टोटल कितना होता है, ये सरकमफेरेंस कितना होता है, टू पाई आर होता है। तो ये कितना होगा, टू गुना पाई होता है बाईस बटा सात गुना आर कितना है, आर दिया हुआ है सात मीटर सात। तो इसको आप कैलकुलेट कीजिए, सात से सात कट जाएगा, सेवन से सेवन, ट्वेंटी टू इंटू टू होगा फोर्टी फोर। लेकिन ये DISTANCE नहीं है, फोर्टी फोर मीटर जो आया वो आया कितना, किसका, टू टू फोर, ये आया एक चक्कर का सरकमफ्रेंस ऑफ सर्कल। हमने इसके सरकमफ्रेंस का वैल्यू निकाला, ये ढाई चक्कर लगाता है ना, तो सरकमफ्रेंस को 2.5 से मल्टीप्लाई कर देंगे ढाई से। तो चलिए इसको आप इसको ढाई से मल्टीप्लाई करना है 2.5 से, तो इसको मल्टीप्लाई करिए 2.5 से, कितना आएगा 44, 2.5 से मल्टीप्लाई कीजिए, पंचों के बीस के जीरो हासिल दो, पंचों के बीस और दो बाईस, चार दूनी आठ, चार दूनी आठ, जीरो, आठ दो दस के जीरो हासिल एक, आठ दो दस और एक ग्यारह, एक पॉइंट के बाद एक अंक है तो यहाँ पे एक अंक के पहले पॉइंट, कितना आया 110, तो ये हुआ 110 मीटर। DISTANCE कितना होगा 110 मीटर, ढाई चक्कर लगाएगा तो 110 मीटर होगा। अब हमें विस्थापन निकालना है, DISTANCE. तो DISTANCE क्या होता है, DISTANCE का डेफिनेशन हमने क्या पढ़ा, शॉर्टेस्ट DISTANCE, जहाँ से शुरू कर रहा है और जहाँ पे ख़त्म हो रहा है उसका सबसे छोटा DISTANCE. क्या है सबसे छोटा DISTANCE, ये वाला ना, इधर सात मीटर और इधर सात मीटर, कितना हुआ, दोनों जगह सात सात मीटर हुआ ना, तो DISTANCE हुआ हमारा फोर्टीन मीटर। तो इस टाइप का क्वेश्चन एग्जाम में आता है और तब हम कंफ्यूज हो जाते हैं। मोस्ट इम्पॉर्टेंट ध्यान रखिएगा। और एक मैं आपको आखिरी में मोस्ट इम्पॉर्टेंट पॉइंट बता रही हूँ DISTANCE AND DISPLACEMENT रिलेटेड, वो ये है कि DISTANCE बटा DISPLACEMENT is always greater than और इक्वल टू वन। दूरी और विस्थापन का अनुपात हमेशा एक से बड़ा या एक के बराबर होगा। DISTANCE और DISPLACEMENT का रेशियो हमेशा एक से बड़ा, ये मोस्ट इम्पॉर्टेंट है, वेरी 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 इंपॉर्टेंट कि DISTANCE और DISPLACEMENT का रेशियो हमेशा एक से बड़ा या एक के बराबर होगा। कैसे, आ, आप खुद ही सोचिए ना, जैसे कि इस तरह का रास्ता था, हमने यहाँ से यहाँ गए हम, तो DISPLACEMENT तो हमेशा छोटा रहेगा ना, DISPLACEMENT तो हमेशा छोटा रहेगा और ये हमेशा बड़ा रहेगा। ऊपर वाला जब बड़ा रहेगा तो आप भाग लगाएंगे तो हमेशा एक से तो ज़्यादा ही आएगा। लेकिन कभी ऐसा भी तो हो सकता है कि हमें यहाँ से यहाँ तक जाना है, उसका सीधा एक ही रास्ता है, ए से बी तक जाना है, यही रोड है, यही DISTANCE भी है और यही DISPLACEMENT भी है। हमने बोल दिया एक ही रोड है, यहाँ पे तो हमने ऐसे रास्ता बनाया था ए से बी तक, ठीक है। कुछ साल के बाद ये वाला रास्ता बंद हो जाता है, इस रास्ते को बंद कर देते हैं और एक नया रास्ता बनाते हैं ऐसा, बिल्कुल सीधा। तो यहाँ पे DISTANCE भी वही रहेगा और DISPLACEMENT यही रहेगा, दोनों बराबर रहेंगे। तो जब दोनों बराबर रहेंगे, दोनों को भाग करेंगे तो एक आएगा। तो distance upon displacement is always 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 equal to और ग्रेटर देन वन, ठीक है। तो ये लेक्चर हमारा यहाँ पे कंप्लीट होता है। धन्यवाद।